गेहूं और सरसों की कटाई के बाद में किसान भाई मूंग की फसल लगाएंगे। ऐसे में मूंग की फसल से अच्छी कमाई हो, उसके लिए मूंग की फसल की ए टू जेड जानकारी होना आवश्यक है। इसलिए मैं इस वीडियो में मूंग की खेती का संपूर्ण विश्लेषण पांच नहीं बल्कि दस पॉइंट के आधार पर करूंगा। पहला, मिट्टी और सही समय। मूंग की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी और बीज बुआई का सही समय क्या है। दूसरा, किस्म। मूंग की फसल के लिए कौन सी किस्म के बीजों का चुनाव करें। तीसरा, बीज बुआई। मूंग के बीजों की बुआई करने का सही तरीका क्या है। चौथा, लागत। एक एकड़ मूंग की फसल में कितनी लागत आती है। पांचवा, खाद प्रबंधन। मूंग की फसल में खाद प्रबंधन कब और कैसे करें। छठा, खरपतवार नियंत्रण। मूंग की फसल में खरपतवार नियंत्रण कैसे करें। सातवां, उत्पादन। एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से कितना उत्पादन मिलता है। आठवां, आमदनी। एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से कितनी आमदनी होती है। नौवां, प्रॉफिट। एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से कितना प्रॉफिट मिलता है। दसवां, समय साइकिल। मूंग की खेती की समय साइकिल कितनी है। इस वीडियो को देखने के बाद में आपको मूंग की खेती से जुड़ा हुआ और कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ताकि यह वीडियो अन्य जरूरतमंद किसान भाइयों के पास भी पहुंचे। हो गया लाइक, तो अब आते हैं हमारे पहले पॉइंट पर, मिट्टी और सही समय। मूंग की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी और बीज बुआई का सही समय क्या है। तो देखिए, आप मूंग की खेती सभी तरह की मिट्टी में कर सकते हैं, फिर चाहे आपके खेत की मिट्टी काली मिट्टी, बलुई मिट्टी, दोमट मिट्टी, रेतीली मिट्टी या फिर लाल मिट्टी ही क्यों ना हो, हम हर तरह की मिट्टी में मूंग की खेती कर सकते हैं। सिर्फ हमारे खेत की मिट्टी में जरूरी पोषक तत्व मौजूद होने चाहिए। बात करें मूंग के बीज बुआई के सही समय की, तो देखिए मूंग के बीजों की बुआई दो सीजन में की जाती है, खरीफ और जायद। खरीफ के सीजन में मूंग के बीज बुआई का सबसे उपयुक्त समय जुलाई का महीना है और जायद के सीजन में मूंग के बीजों की बुआई एक मार्च से तीस मार्च के बीच में कर सकते हैं। यह सबसे उपयुक्त समय है। और कुछ एक राज्यों के किसान भाई अप्रैल के फर्स्ट वीक तक भी मूंग के बीजों की बुआई करते हैं, यानी कि आप इस मार्च के महीने में मूंग के बीजों की बुआई कर सकते हैं। मिट्टी और सही समय के बाद आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट, किस्म पर। मूंग की खेती से अच्छा उत्पादन लेने के लिए कौन सी किस्म के बीजों का चुनाव करें। मूंग की फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए आप शक्तिवर्धक हाइब्रिड सीड्स की ओर से आने वाली वेराइटी विराट गोल्ड का उपयोग कर सकते हैं। विराट गोल्ड ही क्यों, ऐसी क्या खास विशेषता है इस वेराइटी? विराट गोल्ड इस वेराइटी का पौधा सीधा और सख्त होता है। वह पौधे की ऊंचाई 50 से पैंसठ सेंटीमीटर तक होती है। फलियां लंबी होती है। वह प्रत्येक फली में 12 से 15 दाने होते हैं, जो कि बड़े, चमकीले व हरे रंग के होते हैं और 1000 दानों का वजन 50 से 55 ग्राम के आसपास होता है। गर्मी व खरीफ दोनों ही सीजन में आप विराट गोल्ड के बीजों की बुआई कर सकते हैं। साथ ही साथ यह वेराइटी पीले मोजेक वायरस के प्रति सहनशील गुण रखती है। बात करें अगर बीज की मात्रा की तो 6 से 10 केजी के आसपास प्रति एकड़ बीज की मात्रा लगती है। वह हमें उत्पादन एक एकड़ से 8 से 10 कुंटल के बीच में देखने को मिलता है, जो कि काफी अच्छा है। विराट गोल्ड के बीजों की समय साइकिल 60 से पैंसठ दिन के आसपास रहती है, यानी कि 2 महीने में आपकी फसल पककर तैयार हो जाएगी। विराट गोल्ड के बीजों को आप नजदीकी कृषि स्टोर से जाकर खरीद सकते हैं। उपयुक्त किस्म के चयन के बाद में आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट बीज बुआई पर। मूंग के बीजों की बुआई करने का सही तरीका क्या है? तो देखिए, आप सबसे पहले अपने खेत की 1 से 2 बार गहरी जुताई कर लें। पहली जुताई हमारी अच्छी गहरी होनी चाहिए। फिर अगर मिट्टी के बड़े-बड़े ढेले तो रोटावेटर चला दे और फिर पाटा लगाकर खेत को एकदम समतल कर दे। अब आप सीड ड्रिल की सहायता से मूंग के बीजों की बुआई कर सकते हैं। लाइन से लाइन के बीच की दूरी 25 सेंटीमीटर रखें और एक बीज से दूसरे बीज की दूरी 10 सेंटीमीटर रखें। बीज बुआई के बाद आते हैं हमारे चौथे पॉइंट लागत पर। एक एकड़ मूंग की फसल में कितनी लागत आती है? एक एकड़ में अगर आप मूंग की फसल लगाते तो बीज की मात्रा 6 से 10 केजी के बीच में लगती है, इसलिए हम प्रति एकड़ बीज की मात्रा 7 किलो लेते हैं और मूंग के जो हमारे बीज है वह 250 से 300 रुपए किलो के बीच में आते हैं। इस तरह हमारा एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल में बीज का खर्च आएगा 2100 रुपए। खेत की तैयारी का हमारा खर्च आएगा 4000 रुपए। रासायनिक खाद व उर्वरक का हमारा खर्च आएगा 1200 रुपए। व स्प्रे का हमारा खर्च आएगा 1500 रुपए। इसमें खरपतवार नाशक दवाई का खर्च भी इंक्लूड है। अगर आप सीड ड्रिल के माध्यम से मूंग के बीजों की बुआई करते तो सीड ड्रिल का हमारा खर्च आएगा 800 रुपये। हार्वेस्टिंग के लिए अगर हम हार्वेस्टर का उपयोग करते हैं तो हार्वेस्टर का हमारा खर्च आएगा 1500 रुपये। खेत से मंडी तक का ट्रांसपोर्ट का खर्च आएगा 500 रुपये। खेत से मंडी तक का जो हमारा ट्रांसपोर्ट का खर्च है यह निर्भर करता है कि आपके खेत से मंडी की दूरी कितनी है। यह खर्च हर किसान भाई का अलग-अलग ही आएगा। इस तरह हमारी एक एकड़ मूंग की फसल में लागत आएगी ग्यारह हजार छह सौ रुपये। लागत के बाद आते हैं हमारे पांचवें पॉइंट खाद प्रबंधन पर।
मूंग की फसल में खाद प्रबंधन कब और कैसे करें? बीज बुआई के समय आप 25 केजी डीएपी, 4 केजी सल्फर प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग करें। इसके बाद में मूंग की फसल में खाद प्रबंधन हमारी फसल की कंडीशन के ऊपर निर्भर करता है। तो अगर आप खाद प्रबंधन के ऊपर डिटेल में एक वीडियो देखना चाहते हैं जिसमें हम फसल की कंडीशन के हिसाब से खाद प्रबंधन करेंगे, तो इस वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट में बताएं। खाद प्रबंधन के बाद आते हैं हमारे छठे पॉइंट खरपतवार नियंत्रण पर। मूंग की फसल में खरपतवार को नियंत्रित किस तरह से करें? बीज बुआई के 4 से 8 घंटे के अंदर अंदर आप पेंडामेथिलिन 30% ईसी 800 एमएल 200 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे कर दें। इस तरह से आप मूंग की फसल में खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं। खरपतवार नियंत्रण के बाद आते हैं हमारे सातवें पॉइंट उत्पादन पर। एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से कितना उत्पादन होता है? अगर आप सही समय पर मूंग के बीजों की बुआई करते हैं, वह सही किस्म का चुनाव करते हैं और आप मूंग की फसल में उचित मात्रा में खाद प्रबंधन करते हैं और आपकी मूंग की फसल कीट व रोग मुक्त है, तो एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से 8 से 10 कुंटल तक उत्पादन ले सकते हैं। हम मिनिमम उत्पादन 8 कुंटल लेते हैं, यानी कि एक एकड़ मूंग की फसल से हमारा उत्पादन हुआ 8 कुंटल। उत्पादन के बाद आते हैं हमारे आठवें पॉइंट आमदनी पर। एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से कितनी आमदनी होती है? देखिए, मूंग की एमएसपी भारत सरकार के द्वारा तय की गई। 2023 और 24 में मूंग की एमएसपी 8,558 प्रति क्विंटल के हिसाब से तय की गई है। पर सभी किसान भाइयों को एमएसपी का ही दाम मिले ऐसा जरूरी नहीं है। किन किसान भाइयों को चार हजार रुपये प्रति क्विंटल भी मूंग का भाव मिलता होगा, तो किन किसान भाइयों को आठ हजार या नौ हजार के आसपास भी मूंग का भाव देखने को मिलता होगा। इसलिए हम छह हजार रुपये प्रति क्विंटल मूंग का भाव लेते हैं। हमारा उत्पादन हुआ था आठ कुंटल और एक कुंटल का हमने भाव लिया है छह हजार। इस तरह हमारी आमदनी हुई अड़तालीस हजार रुपये, यानी कि एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से हमारी आमदनी हुई अड़तालीस हजार रुपये। आमदनी के बाद आते हैं हमारे नौवे पॉइंट प्रॉफिट पर। एक एकड़ में लगाई गई मूंग की फसल से कितना प्रॉफिट होता है? तो प्रॉफिट निकालने के लिए हम कुल आमदनी में से लागत को घटा देंगे, तो जो आंकड़ा हमें मिलेगा वह हमारा प्रॉफिट रहेगा। हमारी आमदनी हुई थी अड़तालीस हजार रुपए और हमारी लागत आई ग्यारह हजार छह सौ रुपए। इस तरह हमारा प्रॉफिट रहा छत्तीस हजार चार सौ रुपए, जो कि काफी अच्छा है। प्रॉफिट निकालने के बाद में हम आते हैं हमारे दसवें पॉइंट समय साइकिल।
मूंग की फसल की समय साइकिल कितनी है। अगर आप शक्तिवर्धक सीड्स की ओर से आने वाली वेराइटी विराट गोल्ड का उपयोग करते हैं तो इसकी समय साइकिल 60 से पैंसठ दिन की है। अब जैसा कि हमने प्रॉफिट निकाला था छत्तीस हजार चार सौ रुपये, तो इस तरह हमारा प्रत्येक महीने प्रॉफिट अठारह हजार के आसपास होगा, जो कि काफी अच्छा है। तो आप भी मूंग की फसल से अच्छा उत्पादन, अच्छी कमाई करना चाहते हैं तो आप शक्तिवर्धक सीड्स की ओर से आने वाली वेराइटी विराट गोल्ड का उपयोग कर सकते हैं। इसे आप अपने नज़दीकी कृषि स्टोर से खरीद सकते हैं। और इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम मूंग की फसल के ऊपर जो हमारा कीट और रोग है या पॉइंट छूट गया था, तो इस पर अगर आप डिटेल में एक वीडियो देखना चाहते हैं और खाद प्रबंधन के ऊपर भी डिटेल में विस्तृत एक वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।